नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का apni apps चैनल पर। आज के वीडियो में हम देखेंगे Zerodha का जो एप्लीकेशन होता है काइट, इसके अंदर चार्ट कैसे होता है, चार्ट की सेटिंग्स कैसे होती हैं। आप सभी को पता है यार कि zerodha kite ये जो है हमें शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए सहूलियत देता है। तो जैसे कि हमें कोई भी शेयर खरीदना है तो हम क्या करते हैं, चार्ट देखते हैं, है ना। इस तरीके का एक चार्ट होता है जिसमें दिख रहा होता है कि भाई कैंडल स्टिक दिखती है आपको, आपको उससे पता चलता है कि भाई ये जो कैंडल स्टिक है ये बताती है आपको कि ऊपर जा रहा है मार्केट, नीचे जा रहा है, है ना। इस तरीके से आपको एक व्यू देखने के लिए मिलता है ऊपर नीचे। अभी इसकी पूरी सेटिंग्स मैं बताता हूँ और इस चार्ट की जगह आप दूसरा चार्ट भी लगा सकते हैं, वो भी बताता हूँ। लेकिन शुरुआत से पहले चाहूँगा सब्सक्राइब कर लो चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है। सबसे पहले तो हम इस वाले बटन पर टैप करेंगे। इधर टैप करने के बाद आपकी आईडी आपको दिखाई देती है। यहाँ से आपको करना है स्क्रॉल डाउन, सेटिंग्स का बटन दिख-, देखने मिलेगा। इस सेटिंग्स में जाएंगे आप अंदर की तरफ और फिर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है चार्ट, देख रहे हैं। इस चार्ट में दो ऑप्शन है, एक तो चार्ट आईक्यू जो अभी, अ, डिफॉल्ट लगा हुआ आता है आपके zerodha kite में, वो अगर आपको ट्रेडिंग व्यू की ज़्यादा आदत है तो आप इससे भी कर सकते हैं। अगर आप इसको चेंज कर देंगे तो चार्ट उधर से भी चेंज हो जाएगा। जैसे कि मैं दिखा दूं आपको, अभी कुछ इस तरीके का चार्ट आपको देखने मिलेगा जो कि ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है। थोड़ा सा चेंजेस हैं इसके अंदर, यहाँ पर आपको चीज़ें मिल जाती है, यहाँ से आप ये कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है। मोबाइल पे कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो वापस मैं जो चार्ट आईक्यू लगाता हूँ, चार्ट आईक्यू थोड़ा सा ईजी होता है, ठीक है। तो चार्ट आईक्यू की सेटिंग सारी समझते हैं। जैसे आपको चार्ट खोलना है किसी भी शेयर का, तो आप किसी भी कंपनी का, तो आप इस तरीके से उसको सेलेक्ट करेंगे, टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ये व्यू चार्ट का बटन दिखाई देता है, इस पर टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे भाई साहब आपके सामने पूरी जानकारी निकल कर आ जाएगी। इसकी क्या जानकारी निकलेगी, देखो आपको एक कैंडल स्टिक्स काफ़ी सारी दिखाई दे रही हैं, ठीक है। नीचे की तरफ मेरे द्वारा लगाए गए कुछ indicators हैं जो कि आपको दिखाई दे रहे हैं। मैं इनको थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ। अभी आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर आपको 2022 दिखाई दे रहा होगा, फिर ये 14, ये फरवरी, यहाँ पर 14, तो ये डेट आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पर 2022 दिखाई दे रहा है। एक एक तरफ से चलते हैं और ये आपको लगभग यहाँ से अगर आप डेट देखना चाहते हो इस तरीके से टैप करके जा सकते हो। ये 23 दिसंबर से लेकर के चार्ट दिख रहा है आपको अभी आज के डेट तक का, ठीक है ना। सबसे ऊपर आपको सेटिंग दिखाई देती है वन डे, ठीक है। ये वन डे यहाँ पर आप टैप करेंगे तो आपको अलग-अलग टाइमिंग दिखाई देगी, 1 minute, 2 minute, 3 minute, 4 minute. इसका मतलब क्या है कि जो ये एक कैंडल है ना, ये देखिए आप देख रहे होंगे, ये जो हर एक कैंडल है, ये एक जो कैंडल है ना दोस्तों, ये पूरे एक दिन की है। मतलब आज सुबह अगर मार्केट खुला होगा यहाँ पर, ठीक है, फिर मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया, फिर मार्केट थोड़ा सा नीचे गया और बंद हो गया यहाँ पर, तो ये पूरे दिन का आपको डेटा बता रही है ये कैंडल। तो ये पूरे दिन का कैंडल जो है आपको पता बता रही है। आप चाहें तो इस कैंडल का टाइम चेंज कर सकते हैं। मतलब मैंने अगर यहाँ पर 1 आवर कर दिया तो ये जो एक कैंडल अब बन रही है, जो कैंडल बन रही है ये वाली, ये वाली ले लें या फिर ये छोटी वाली ले लें, ये एक घंटे की कैंडल है, ये पूरे दिन की कैंडल नहीं, सिर्फ एक घंटे का बता रहे कि भाई इतने बजे लगभग यहाँ से ये शुरू हुआ, थोड़ा सा नीचे गया, वापस ऊपर आया और फिर थोड़ा नीचे आकर के यहाँ पर बंद हो गया। ये आपको बता रही कैंडल कैसे समझते हैं वो आप दूसरे वीडियो में देख सकते हैं, मैं उसके लिए एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। तो ये घंटे की कैंडल है। अगर आप यहाँ से एक मिनट पे जा, चले जाते हैं तो अब हर मिनट की एक कैंडल आपको यहाँ पर दिखाई देती है, हर एक मिनट की, मतलब हर एक मिनट, ये एक मिनट, ये उससे पहले वाला मिनट था, ये उससे पहले वाला मिनट था। इसी तरह अगर हम यहाँ पर वन मंथ पे चले जाते हैं, देखिए वन मंथ सबसे बड़ा है, तो एक मंथ की सबसे बड़ी कैंडल आप बना सकते हैं। ये पूरे मंथ को दिखा रही है, ये जो है पिछले मंथ को दिखा रही है, मतलब जैसे ये हो सकता है ये अभी फरवरी चालू है तो ये फरवरी की कैंडल है, ये जनवरी की कैंडल थी, ये दिसंबर की कैंडल थी, ये वाली जो है नवंबर की थी, ये अक्टूबर की थी। अब आप देख सकते हैं अक्टूबर यहाँ पर लिखा भी हुआ है, तो ये अक्टूबर की कैंडल थी, ठीक है, ये नवंबर की रही, फिर ये दिसंबर की रही, और देखिए 2022 यहाँ से चालू हो गया तो ये जनवरी की कैंडल यहाँ पर आ गई और ये फेब की कैंडल अभी चालू है। तो इस तरीके से होता है। अब आपको और एक चीज़ दिखाई दे रही होगी इसी में कि ये यहाँ पर एक पाँच दिन, एक मंथ, पाँच, एक साल ये दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर एक दिन पर टैप करते हैं तो ये जो पूरा चार्ट है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के और यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये पूरा एक दिन का है। इसलिए कैंडल जो है ना अपने आप चेंज होती है। देखिए एक दिन का जैसे ही आप लगाते हैं यहाँ पर अपने आप पाँच मिनट आ जाता है। पाँच पाँच मिनट की बहुत सारी कैंडल मिलके एक पूरे दिन का व्यू दिखाती है आपको। वैसे अगर आप पाँच दिन करते हैं तो अब ये पाँच दिन का आपको व्यू दिखाई दे रहा है और एक एक घंटे की कैंडल दिखाई दे रही है। अब एक, एक दिन का मार्केट लगभग छः घंटे का होता है, तीन सा, सा, सवा नौ बजे से लेकर के साढ़े तीन बजे तक। तो देखिए एक एक घंटे की उतनी सारी कैंडल्स यहाँ पर आपको दिखाई देगी, टोटल पाँच दिन की कैंडल दिखाई देगी। अब बात आती है तो देखिए हर एक, जैसे पहला दिन ये था तो यहाँ पर आपको छः कैंडल दिखाई देगी, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर आपको छः कैंडल दिखाई देगी, यहाँ पर आपको छः, यहाँ पर आपको छः, तो पाँच दिन का व्यू आपको टोटल दिखाई देगा। अब अगर आप वन मंथ करते हैं तो ये पूरे वन मंथ का व्यू आपको दिखा रहा है और एक एक कैंडल जो है चार चार घंटे की अपने आप यहाँ पर लग जाता है। अगर आप इसको चेंज करोगे तो ये ब्लू मार्क यहाँ से हट जाएगा। फिर एक ईयर, अगर आप पूरे साल का देखना चाहते हैं कि भाई कैसा रहा है टाटा का परफॉर्मेंस एक साल में, तो ये आपको दिख जाता है। अब यहाँ पर आपको एक एक दिन की कैंडल जो है दिखाई देती है, हर एक कैंडल एक दिन की रहेगी और पूरे साल का व्यू आपको दिख जाएगा कि पिछले साल फेब से लेकर के, देखिए पिछले साल फेब से लेकर के आज के फेब में कितना डेट चल रहा है, अभी क्या समय चल रहा है ना, ऐसे देख सकते हो। तो पहली चीज़ तो क्लियर हो गई। दूसरी पे चलते हैं। यहाँ पर आपको ये पिन का बटन दिखाई देता है। अगर पिन पे मैं टैप करूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है सेव्ड व्यूज। सेव्ड व्यूज क्या है मैं आगे बताऊंगा, वो मतलब एकदम सिंपल सी चीज़ है, आपको समझ में आ जाएगी। अगला है ये, अगर आप इस पर टैप करते हैं तो आपको पता चलता है चार्ट स्टाइल निकल कर आता है सामने। तो ये बटन किस चीज़ का हुआ, चार्ट स्टाइल का। अब जैसे ज़्यादातर सबसे ज़्यादा प्रचलित क्या है, कैंडल स्टिक। मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूँ, हाँ।
सबसे ज़्यादा प्रचलित है कैंडल स्टिक्स, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा डेटा आपको दे देता है मार्केट के बारे में, ठीक है। एक कैंडल सब कुछ बता दी, ओपनिंग प्राइस क्या था, क्लोजिंग प्राइस क्या था, हाईएस्ट क्या है, लोवेस्ट क्या है, सब कुछ, इसलिए कैंडल स्टिक ज़्यादातर लोग रखते हैं। अगर आपको नहीं पसंद आती तो आप कैंडल चेंज कर सकते हैं। क्या करना है, इस पर टैप करना है, बार लगा दो, ये बार आ गया। अब इसको पढ़ने का भी यही तरीका है, यहाँ पर आपको क्लोजिंग प्राइस, ओपनिंग प्राइस तो मतलब हाईएस्ट और लोवेस्ट तो आपको कैंडल स्टिक की तरह ही दिखता है, लेकिन ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस थोड़े अलग दिखाई देते हैं, तो इसको भी थोड़ा समझने की जरूरत है। आप चाहें लाइन चार्ट आपको चाहिए, लाइन चार्ट कर लो, ये देखो लाइन चार्ट बन गया यहाँ पर, है ना, तो ये लाइन चार्ट बन जाता है। तो यहाँ से आप अपना चार्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हो। तो मैं वापस कैंडल पे चला जाता हूँ। नीचे की तरफ और भी चीज़ें हैं, चार्ट प्रेफरेंसेस, लॉग स्केल चाहिए, है हैशिंग की आशी, अरे इसका नाम तो मेरे को बोलते भी नहीं आता, हैकिन आशी अगर आपको चाहिए तो आप हैकिन आशी लगा सकते हैं। तो ये अलग अलग चार्ट इसके टाइप होते हैं। फिर आता है दोस्तों एफ एक्स। तो अगर आप एफ एक्स पे टैप करोगे तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है आप indicators लगा सकते हैं। अब आपको पता ही है यार, जब भी ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पर एम ए सी डी की ज़रूरत होती है, आर एस आई, वॉल्यूम की ज़रूरत होती है, सुपर ट्रेंड लोग लगाते हैं आजकल, है ना। तो कैसे लगाना है, आप सिंपल ये एफ एक्स पर टैप करेंगे, यहाँ पर सर्च का बटन होता है, देखिए सर्च इन स्टडीज, इस पर टैप करो, यहाँ पर टैप करो और आप सुपर ट्रेंड लिख सकते हो। भाई ये हमने लिख दिया सुपर ट्रेंड, और देखिए सुपर ट्रेंड यहाँ पर सर्च हो गया, इसको लगा दो, डन। तो ये सुपर ट्रेंड आ गया, देख लो, ये देखो ये सुपर ट्रेंड की लाइन आ गई यहाँ पर। अगर मैं एक महीने का करता हूँ या दस महीने साल भर का करता हूँ तो ये सुपर ट्रेंड की लाइन्स भी आपको दिख जाती है। इस तरीके से लगा सकते हो। क्लोज करना है तो यहाँ से कर लो। और ये है भाई सेव करने का ऑप्शन, जितने भी आपने मतलब indicators लगाया उसको सेव यहाँ से आप कर लेते हो। जैसे ही टैप करें सेव प्रेफरेंसेस कर लिया, ठीक है, सक्सेसफुली सेव प्रेफरेंसेस। अभी देखो मजा, ये जो पिन मैंने आपको बताया था ना, पिन जैसे करोगे यहाँ पर सेव व्यूज में आ जाता है। अगर आप यहाँ पर सेव कर लेते हो इस व्यू को कुछ भी नाम दे करके, जैसे आपने नाम दे दिया इंट्रा डे का ये व्यू है मेरा भाई, ठीक है, सेव, तो अभी ये आपके इंट्राडे में सेव रहेगा। अब अगर आप इसको क्लोज करते हुए वापस आते हो इसके अंदर चार्ट के अंदर आपने चेंज कर दिया व्यू अपना, ये ये भी बदल दी। अब अगर आप अपने सेव्ड व्यू पर वापस जाते हैं, इंट्राडे पर वापस जाते हैं, तो उसी हिसाब से देखिए उसी अकॉर्डिंग वापस ला देगा। तो आप चाहे अगर इंट्राडे के लिए अलग व्यू रखना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए अलग व्यू रखना चाहते हैं, तो यहाँ सेव्ड व्यू में आप सब व्यू जो है सेव करके रख सकते हो। आपको इंट्राडे में तीन अलग अलग indicators चाहिए, CNC में अलग चाहिए, तो आप सेव्ड व्यू में उनको एडजस्ट कर सकते हो, इसलिए सेव्ड व्यू दिया गया है। फिर आती है बात ऊपर ये वाले भाई साहब की, जैसे इस पर टैप करते हो रिफ्रेश हो जाता है चार्ट। तो कभी कभी आपको लग सकता है ना इंटरनेट स्लो है मेरा, तो मार्केट भाई ऊपर नीचे गया पता ही नहीं चला, रिफ्रेश कर लो। ये वाला जो बटन है ये काफ़ी काम का है, इसको जैसे ही करोगे तो क्या है ना, हमारा फ़ोन लैंडस्केप से पोर्ट्रेट से लैंडस्केप पे आ जाता है, तो यहाँ पर आपको जो व्यू देखने में थोड़ी सहायता मिलती है। फिलहाल मैं वापस आता हूँ अपनी दुनिया में।
फिर है बी और एस का बटन। बी का मतलब है बाय कर लो, यहाँ से आप बाय कर सकते हो। सेल का मतलब है सेल कर दो, यहाँ से आप सेल कर सकते हो। ठीक है, तो ये है दोस्तों चार्ट के बारे में सारी जानकारी। इसके अलावा हाँ, जो बेसिक चीज़ है शायद मैं बता नहीं पाया वो बता देता हूँ कि यहाँ पर टाइम्स दिखता है हमको, यहाँ पर टाइम दिखता है मतलब डेट्स दिखती है, और यहाँ पर आपको दिखते हैं प्राइजेस। ये जो रो है पूरी प्राइस की है। तो ये एक ग्राफ की तरह है, जैसे हम लोग स्कूल में देखते थे कि भाई इधर प्राइस है इधर टाइम है, कि टाइम के हिसाब से ग्राफ कैसा जा रहा है, मतलब टाइम के हिसाब से प्राइस क्या है वो आपको यहाँ से दिख जाता है। और यहाँ पर है एक छोटी सी सेटिंग का बटन। सेटिंग्स का बटन करेंगे तो आप यहाँ से पेन निकाल सकते हैं और यहाँ से पेन से लिख सकते हैं। यहाँ पर एक और बटन है अंडू का और ये बटन है इन्फो का। इन्फो का मतलब यहाँ पर दिख जाता है कि किसी भी कैंडल पे टैप करेंगे आप तो कैंडल के बारे में जानकारी आपको मिल जाती है कि भाई ये कैंडल कैसी चल रही है। और ये करेंगे क्रॉस हेयर तो क्रॉस हेयर आपको इस तरीके से बताता है कि भाई इस पर्टिकुलर डेट और इस पर्टिकुलर टाइम पर क्या प्राइस चल रहा था। क्रॉस हेयर बंद कर दूंगा तो ये नहीं आएगा, ये देखिए अभी नहीं आ रहा है। अगर मैं ये सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए आपको ये वॉल्यूम बता देता है, सब कुछ बता देता है, ओपन क्लोज क्या है, जिस भी कैंडल पे आप टैप करेंगे उस कैंडल के बारे में सारी जानकारी आपको दे देगा। बंद कर देता हूँ। पेन सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, टूल यहाँ से सेलेक्ट करना है इस तरीके से। अब जैसे आप क्लियर ड्राइंग करना चाहते हो तो क्लियर ड्राइंग पे टैप करके, क्लियर ड्राइंग का मतलब जितना भी आपने ड्रॉ किया उसको क्लियर कर सकते हैं। जैसे एनोटेशन, आप यहाँ पर एनोटेशन लेते हैं, ये आपने लिया, ये पॉइंट सेलेक्ट किया और यहाँ पर एनोटेट कर सकते हैं कुछ भी आप चाहें तो। ऐसे ही लाइन आप ले लेते हैं, अब देखिए ये और ये लाइन को आप इस तरीके से घुमा सकते हैं, कोई भी एक पॉइंट चूज करके लाइन को आप इस तरीके से घुमा सकते हैं, तो ये हो जाता है आपका ये। अगर आप यहाँ पर क्लियर करेंगे तो ऊपर की तरफ क्लियर ड्राइंग था, क्लियर कर दिया, पूरी ड्राइंग क्लियर हो गई। तो इस तरीके से पेन का इस्तेमाल आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये दोस्तों चार्ट के बारे में सारी बातें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसा लगा है। धन्यवाद।